नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
स्कूल खोलने को लेकर शिक्षा मंत्रालय ने गाइडलाइन जारी किया है। शिक्षा मंत्रालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को यह निर्देश दिया है कि वे अपने प्रदेश की स्थिति को देखते हुए स्वास्थ्य, स्वच्छता और सुरक्षा के लिए व्यवस्था करें। मंत्रालय ने कहा है कि वे क्रमबद्ध तरीके से ऐसी व्यवस्था करें कि विद्यार्थी शारीरिक और सामाजिक दूरी के साथ स्कूल आ पाएँ। गौरतलब है कि 30 सितंबर को अनलॉक फाइव के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने गाइडलाइन जारी की थी, जिसमें यह कहा गया था कि 15 अक्टूबर के बाद स्कूल को खोलने पर विचार किया जा सकता है।
उधर
उधर दिल्ली सरकार ने कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए 31 अक्टूबर तक स्कूल को बंद रखने का आदेश भी दिया है। झारखंड के कई जिलों में मानसून फिर से सक्रिय हो गया है। लोहरदगा और सिमडेगा जिले में कुछ जगहों पर मूसलाधार बारिश हुई। मौसम केंद्र ने 7 अक्टूबर 2020 तक राज्य में बारिश होने का पूर्वानुमान जताया है। 7 अक्टूबर तक राज्य के उत्तर, दक्षिणी पूर्व तथा पश्चिम जिलों में कहीं-कहीं भारी बारिश का अनुमान है। राज्य के 12 जिलों के बच्चों को चना गुड़ खाने के लिए मिलेंगे 140 रुपये। राज्य के कुपोषण प्रभावित 12 जिलों के बच्चों को चना गुड़ खाने के लिए राशि जल्द ही दी जाएगी। झारखंड राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें कि केंद्र सरकार ने भी पूर्व में आवंटित राशि में से 17 करोड़ रुपए खर्च करने की अनुमति दे दी है। प्रति बच्चा को एक दिन चना गुड़ खाने के लिए तीन रुपये पैंतीस पैसे दिए जाएंगे। इस हिसाब से 42 दिन के लिए एक बच्चे के बैंक खाते में लगभग 140 रुपये ट्रांसफर किए जाएंगे। झारखंड में 816 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से 50, चतरा 8, देवघर 7, धनबाद 43, dumka 8, पूर्वी सिंहभूम 70, गढ़वा 35, गिरिडीह 22, गोड्डा 9, गुमला 12, हजारीबाग 20, जामताड़ा 6, खूंटी 32, कोडरमा 3, लातेहार 11, लोहरदगा 9, पाकुड़ 7, Palamu 18, रामगढ़ 28, ranchi 319, साहिबगंज 8, सरायकेला 47, सिमडेगा 17 और पश्चिमी सिंहभूम से 27 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अट्ठासी हजार छब्बीस है, जबकि छिहत्तर हजार आठ सौ तैंतालीस लोग स्वस्थ हुए और सात सौ सैंतालीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छियासठ लाख बयासी हजार तिहत्तर है, जबकि छप्पन लाख उनसठ हजार एक सौ दस लोग स्वस्थ हुए, एक लाख तीन हजार छः सौ की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस उनसठ हजार आठ सौ तिरानवे मिले हैं, जबकि पचहत्तर हजार छः सौ सत्तावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में सोमवार को 4 की मौत हुई है, जो धनबाद से एक, पूर्वी सिंहभूम से एक, ranchi से एक और पश्चिमी सिंहभूम से एक की मौत हुई है। सोमवार को बारह सौ चौरासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: बोकारो चार सौ अठासी, चतरा एक सौ तैंतालीस, देवघर एक सौ पचास, धनबाद पाँच सौ बावन, dumka दो सौ बाईस, पूर्वी सिंहभूम सत्रह सौ पचास, गढ़वा एक सौ सत्रह, गिरिडीह एक सौ इक्यासी, गोड्डा चौरानवे, गुमला एक सौ इक्यानवे, हजारीबाग चार सौ पचासी, जामताड़ा एक सौ अठारह, खूंटी तीन सौ सड़सठ, कोडरमा दो सौ तिरासी, लातेहार दो सौ संतावन, लोहरदगा तीन सौ सत्ताईस, पाकुड़ एक सौ बहत्तर, Palamu एक सौ चालीस, रामगढ़ एक सौ पैंसठ, ranchi बत्तीस सौ चौहत्तर, साहिबगंज एक सौ एक, सरायकेला तीन सौ अठासी, सिमडेगा एक सौ सत्रह और पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ पंचानवे मरीज एक्टिव हैं। शिक्षा मंत्री के स्वास्थ्य में सुधार। कोरोना संक्रमित झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के स्वास्थ्य में तेजी से सुधार हो रहा है। उन्होंने स्वयं ट्वीट कर इसकी जानकारी शेयर करते हुए कहा कि वे कल से बेहतर महसूस कर रहे हैं। उन्होंने किसी प्रकार की भ्रामक सूचना से बचने की अपील भी की है। पिछले दिनों कोरोना संक्रमित पाए गए शिक्षा मंत्री का ranchi के मेडिका अस्पताल में इलाज चल रहा है। दुर्गा पूजा के आयोजन को लेकर सरकार की गाइडलाइंस तैयार। झारखंड की hemant soren सरकार ने अनलॉक 5.0 के तहत दुर्गा पूजा के आयोजन के साथ साथ धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमति दे दी है। इसे लेकर गाइडलाइन जारी की गई है। बता दें कि 8 अक्टूबर से कंटेनमेंट जोन से बाहर धार्मिक स्थल लोगों के दर्शन के लिए खोल दिए जाएंगे। वहीं दुर्गा पूजा के दौरान कोरोना गाइडलाइन का पालन करना अनिवार्य होगा।
बता दें कि
इस बार दुर्गा पूजा का आयोजन छोटे पूजा पंडाल, मंदिरों और घरों में किया जाएगा। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अनिवार्य होगा। पूजा पंडाल को ऐसा बनाया जाएगा ताकि बाहर से मूर्ति न दिख सके और श्रद्धालु की भीड़ न लगे। पूजा पंडाल को खुला रखने को कहा गया है, सिर्फ जहां मूर्ति रहेगी उसे ही ढका रखा जाएगा। झारखंड में इस सप्ताह खुलेंगे जिम, बार और क्लब। झारखंड सरकार लॉकडाउन के दौरान बंद की गई सेवाओं में दी गई छूट को और बढ़ाने पर विचार कर रही है। इसी सप्ताह से जिम, बार और क्लब समेत कई अन्य सेवाओं को शुरू करने का आदेश दिया जा सकता है। बता दें कि मुख्य सचिव की अध्यक्षता वाली स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक एक दो दिनों में संभावित है। बैठक में अब तक बंद रखी गई सेवाओं को खोलने की अनुमति देने पर विचार किया जाएगा। जैप पुलिस की दूसरी मेधा सूची जारी करने को लेकर अनशन। जैप पुलिस की दूसरी मेधा सूची जारी करने को लेकर राज्य भर के जैप के सफल अभ्यर्थियों का आंदोलन 6 अक्टूबर से मोराबादी में शुरू होगा। बता दें कि मोराबादी मैदान में बने स्टेज के पास लगभग 300 अभ्यर्थी भूख हड़ताल करेंगे। इसके बाद भी बात नहीं बनी तो आत्मदाह करने का निर्णय ले सकते हैं। यह निर्णय 20 सितंबर को ranchi जिला स्कूल मैदान में जैप के राज्य भर के सफल अभ्यर्थियों की बैठक में लिया गया था। सामुदायिक शिक्षा की होगी शुरुआत, मुखिया बनाएंगे मेटर टीचर। राज्य के सरकारी स्कूल के बच्चों को पढ़ाने के लिए सामुदायिक शिक्षा की शुरुआत की जाएगी। इसमें मुखिया हर पंचायत में मेटर टीचर बनाएंगे, जिसमें सेवानिवृत्त शिक्षक या स्नातक किए छह लोगों की टीम होगी। बता दें कि कोई बच्चा पीछे न छूटे, योजना के तहत यह टीम काम करेगी। इस योजना का शुभारंभ मुख्यमंत्री hemant soren करेंगे।
750 किलोमीटर साइकिल चलाकर छह श्रद्धालु पहुंचे बाबा मंदिर। उत्तर प्रदेश से छह की संख्या में श्रद्धालु साइकिल से सात दिनों में देवघर पहुंचे। श्रद्धालुओं ने सात दिनों की साइकिल यात्रा में 750 किलोमीटर दूरी तय कर बाबा को जल अर्पित किया। बता दें कि सभी फिलहाल बोलबम के रूप में थे। श्रद्धालुओं ने बताया कि वे लोग रविवार को उत्तर प्रदेश के राजली जिला के निकले थे। उन्होंने बताया कि हम लोग विश्व की कल्याण और कोरोना कहर से बचाने को लेकर बाबा भोले शंकर को जल अर्पित किए हैं। जेजेबी में 15 अक्टूबर से शुरू होगी सुनवाई। ranchi के किशोर न्याय बोर्ड जेजेबी में 15 अक्टूबर से सुनवाई शुरू होगी। जेजेबी के प्रिंसिपल मजिस्ट्रेट से बात करने के बाद ranchi के उपायुक्त छवि रंजन ने यह आदेश दिया है। बता दें कि जिला समाज कल्याण पदाधिकारी को इसकी तैयारी करने का भी निर्देश उपायुक्त ने दिया है। लॉकडाउन के बाद से जेजेबी में सुनवाई बंद है। सुनवाई नहीं होने से जेजेबी को कई परेशानी आ रही थी। रिमांड होम में रहने वाले कई बच्चों की उम्र 18 साल हो गए हैं। कांग्रेस ने हाथरस घटना के खिलाफ मौन सत्याग्रह किया। उत्तर प्रदेश के हाथरस में पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने और सरकार के दमनकारी कार्रवाई के विरोध में कांग्रेस ने राज्य भर में सत्याग्रह किया। प्रदेश अध्यक्ष सह वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में मोराबादी स्थित बापू वाटिका में मौन सत्याग्रह किया गया। एनएसएस स्वयंसेवक मास्क जागरूकता अभियान चलाएंगे। राष्ट्रीय सेवा योजना झारखंड और यूनिसेफ की ओर से सोमवार को स्वास्थ्य एवं सुरक्षित व्यवहार कोविड नाइन्टीन में विषय पर वर्चुअल कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें एनएसएस कार्यक्रम पदाधिकारियों व स्वयंसेवकों ने भाग लिया। इसमें कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन के तहत मास्क पहनने व अन्य नियमों का पालन करने को लेकर अनुभव साझा किए गए। नियुक्ति प्रक्रिया के लिए क्रमिक विभाग ने सभी विभागों से मांगी जानकारी। झारखंड में लोगों को सरकारी नौकरी उपलब्ध कराने की राह पर राज्य सरकार आगे बढ़ती दिख रही है। हालांकि रफ्तार धीमी है और संख्या भी कम होने का अनुमान है, लेकिन लंबे समय से रिक्त पदों को भरने के लिए प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें कि क्रमिक प्रशासनिक सुधार एवं राज्य भाषा विभाग ने इस संदर्भ में सभी विभागों से जानकारी मांगी है कि उनके कार्यालय में आरक्षित श्रेणी के हिसाब से कितने रिक्तियां रह गई है। Palamu में एक शरीर के साथ पैदा हुए दो नवजात शिशु। झारखंड के Palamu में एक शरीर से जुड़े दो नवजात बच्चों का जन्म हुआ है। Palamu जिला मुख्यालय मेदिनीनगर स्थित मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज अस्पताल में सोमवार को प्रसव के दौरान एक जुड़ा हुआ जुड़वा बच्चा ने जन्म लिया है। सिंदरी खाद कारखाना अगले वर्ष चालू होगा। राज्य के सिंदरी में खाद कारखाना का निर्माण कार्य शुरू है। हिंदुस्तान उर्वरक एवं रसायन लिमिटेड यानी हर्ल का निर्माण कार्य अगले साल 2021 में पूरा कर लिया जाएगा। इस खाद कारखाना का एक अहम हिस्सा है बैंगिंग बिल्डिंग, जिसके ढलाई का निरीक्षण करने पहुंचे एनडीसी के डायरेक्टर मुकेश कुमार सिंह। उन्होंने छत ढलाई की शुरुआत से पहले विधिवत पूजन किया और नारियल फोड़कर कार्य प्रारंभ भी किया।
कांग्रेस का राज्य स्तरीय किसान सम्मेलन 10 को। केंद्र की भाजपा सरकार की ओर से हाल ही में लाए गए किसान विरोधी कृषि कानून के विरोध में अखिल भारतीय कांग्रेस के निर्देशानुसार 10 अक्टूबर को आयोजित राज्य स्तरीय किसान सम्मेलन के आयोजन की तैयारी के लिए प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने एक समिति का गठन किया है। इस समिति का प्रभारी झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष मानस सिंह को बनाया गया है, जबकि सदस्य के रूप में अन्य लोग सम्मिलित हैं। झारखंड के वकीलों की पेंशन राशि बढ़ी। झारखंड की वकीलों की पेंशन की राशि सात हजार रुपये से बढ़ाकर दस हजार रुपये कर दी जाएगी। इस योजना से सभी वकीलों को जोड़ा जाएगा। बता दें कि झारखंड बार काउंसिल की पेंशन कमेटी की रविवार को हुई बैठक में इस पर सहमति बनी है। काउंसिल की आम सभा में इस प्रस्ताव को लाकर मंजूरी दिलाई जाएगी। इसके बाद इसे लागू किया जाएगा। ranchi में 20 एकड़ जमीन पर होगी स्ट्रॉबेरी की खेती। ranchi में इस बार स्ट्रॉबेरी की खेती का रकबा बढ़ेगा। किसान अलग अलग जगहों पर इस बार 20 एकड़ से अधिक जमीन पर स्ट्रॉबेरी की खेती करेंगे। बता दें कि पिछले चार साल के अंदर इसकी खेती को लेकर किसानों का रुझान बढ़ा है। किसानों ने पौधे लगाने के लिए खेत को तैयार कर लिया है। अब स्ट्रॉबेरी की खेती जैविक विधि से होगी। जैविक खेती से किसानों को पिछले साल सीजन में स्ट्रॉबेरी से अच्छी आमदनी हुई थी। सड़क निर्माण कार्य में अनियमितता बरतने वाले अधिकारियों पर प्राथमिकी दर्ज करने की अनुमति देने में विलंब किए जाने पर हाई कोर्ट ने ग्रामीण कार्य विभाग से जवाब मांगा है। उधर भाजपा के प्रदेश महामंत्री प्रदीप वर्मा ने कहा है कि हेमंत सरकार नए सड़क का निर्माण क्या करेगी, सड़कों का गड्ढा भी नहीं भर पा रही, सरकार की जगह पब्लिक ही भर रहे गड्ढा। उधर लोग अपना इम्यूनिटी बढ़ाने के चक्कर में तीन गुना अंडा की खपत बढ़ा दी है। झारखंड के दस जिला शराब तस्करी का हॉट पॉइंट बन चुका है, जिस पर पुलिस प्रशासन की निगाहें हैं। सिमडेगा जिला के बानो थाना क्षेत्र के रामजोल के समीप दक्षिण कोयल नदी की तेज धारा के बीच 16 घंटे से फंसे मछुआरों को एनडीआरएफ की टीम ने बचा लिया है। उधर सीबीआई के पूर्व एसपी ने उषा मार्टिन कंपनी से 50 लाख की रिश्वत मांगी थी, जिसमें 25 लाख के साथ दिल्ली से गिरफ्तार हुए। भाजपा सात या आठ अक्टूबर को उपचुनाव के लिए अपना प्रत्याशियों की घोषणा कर सकती है। झारखंड के जामताड़ा जिला में नारायणपुर के तीन महिला का पहाड़ी मिट्टी धंसने से दबकर मौत हो गई। सरायकेला खरसावां से दो नक्सलियों को पुलिस ने हथियार के साथ गिरफ्तार किया है। उधर जेई एडवांस में धनबाद की अनुष्का देश में एक सौ सतहत्तरवां जबकि झारखंड में स्टेट टॉपर बनी है। झारखंड की दो सीटों पर उपचुनाव के लिए मतदान कर्मियों को कोरोना का टेस्ट कराना होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.